भारतीय बाजारों पर देखने को मिल रहा है। काफ़ी कुछ अहम नतीजे भी आज आने वाले हैं और काफ़ी कम कुछ नंबर्स आए भी हैं कल बाजार बंद होने के बाद, एक बार वो भी समझ लेते हैं और नतीजों पर डिटेल्स के साथ शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शरद, गुड मॉर्निंग, बताइए कल आई कंपनियों के नतीजे कैसे रहे?
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले जो है SRF फोकस में रहने वाला है। ओवरऑल देखें तो आय में लगभग चालीस परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ देखने मिला है और आप कह सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द सेगमेंट्स में एक अच्छा परफॉर्मेंस, एक डिसेंट परफॉर्मेंस देखने मिला है और कुछ कुछ सेगमेंट्स में ज़रूर जो है मार्जिन्स में थोड़ी सी जो है इश्यूज ज़रूर आए हैं। साइंट के नंबर्स भी थोड़े मिले जुले देखने मिले हैं। टॉप लाइन में लगभग सिक्स परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है, लेकिन जो मार्जिन्स है यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सौ बेसिस पॉइंट से ज़्यादा का गिरावट देखने मिला है और ये क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के आंकड़े हैं। Indiamart इंटरमेश में जो है लगातार देख रहे हैं दो या तीन क्वार्टर से दबाव देखने मिला है परफॉर्मेंस में। इस बार भी मिले जुले नतीजे देखने मिले हैं, सिर्फ बारह परसेंट का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ आया है। हालांकि अगर बॉटम लाइन नंबर्स देखें तो अभी भी दबाव ज़रूर पड़ा है स्टॉक में। RBL Bank का एक सरप्राइज अच्छा नंबर्स देखने मिला है। कल हम लोग देखे थे यू स्मॉल फाइनेंस बैंक और इंडसइंड बैंक के शानदार नतीजे आए थे और आज जो है RBL Bank के अगर आंकड़े की बात करें तो यहाँ इनके एसेट क्वालिटी में जो है एक अच्छी इंप्रूवमेंट देखने मिली है। जीएनपी रेशियोज ले लीजिए, एनएनपी ले लीजिए और इवन प्रोविजंस, ये आंकड़े भी बहुत स्ट्रॉन्ग रख रहे हैं। तो इस ज़रूर स्टॉक को जो है एक हाई बीटा स्टॉक भी है, तो इन्हें दिन के ट्रेड में याद रखिएगा। दो और उसके अलावा JSW Energy के आंकड़े अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर बेस पे लो बेस था, लेकिन रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट, ये सारे जो मेन पैरामीटर्स हैं सत्तर परसेंट के ऊपर का ग्रोथ दिखाए हैं, तो ज़रूर JSW Energy को फोकस में रखेगा। हालांकि एबिडा में जो है मार्जिन्स में ज़रूर थोड़ी सी मार पड़ी है। गुजरात स्टेट फर्टिलाइज़र केमिकल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है टॉप लाइन नंबर्स जो है बहुत शानदार रहे हैं, सिक्सटी थ्री परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। तो स्टॉक को देखना होगा कि कमेंट्री क्या रहेगी, स्पेशली रॉ मटेरियल फ्रंट में। और इसके अलावा आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ के वीक नतीजे आए हैं। हमें पता था कि ब्रोकरेज स्टॉक्स में एक अच्छी रनअप पिछले साल देखने मिली, तो इस साल भी जो है एटलीस्ट टिल आप कह सकते हैं फरवरी तक देखने मिली थी। अब यहाँ पे रेवेन्यू लगभग सिर्फ सेवन परसेंट का ग्रोथ आया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे और नेट प्रॉफिट जो है और लगभग बारह परसेंट गिर गई है। जो ब्रोकरेज सेगमेंट है वहाँ पे जो है इनकम जो है रिटेल इक्विटी वॉल्यूम्स कम हुई है, तो इसके कारण जो है वीक रह सकते हैं ये स्टॉक। कैनफिन होम्स के बारे में बात करें तो अच्छे नतीजे आए हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम जो है ऑलमोस्ट चालीस परसेंट का ग्रोथ दिया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। हिमाद्री स्पेशलिटी केमिकल्स देखा जाए तो almost weak set of numbers देखने को मिल रहे हैं। रेवेन्यू सिर्फ एट परसेंट बढ़ा है, लेकिन जो कामकाजी मुनाफा है वो लगभग एक परसेंट का गिरावट है, लेकिन मार्जिन्स में देखें तो ढाई सौ बेसिस पॉइंट्स का गिरावट आया है। और एक एक्सेप्शनल लॉस का आइटम आया है उनके सब्सिडरी चा, की चाइना का, जिसमें पच्चीस करोड़ का जो है एक इम्पैक्ट पड़ा है इस तिमाही के नतीजे में। Persistent Systems की बात करें तो अच्छे नतीजे देखने मिल रहे हैं और ये ट्रेंड हम देख रहे हैं पूजा की मिड कैप आईटी स्पेस में लगातार देखने मिल रही है, एक आउट परफॉर्मेंस देखने मिल रही है। ऑफकोर्स इनके डील साइजेस थोड़े छोटे होते हैं, लेकिन क्या है इनके डील साइज की स्ट्रेंथ बहुत स्ट्रांग है। अब यहाँ पे देख सकते हैं मार्जिन्स में भी इंप्रूवमेंट आया है, ये बहुत एक अच्छा नंबर है, लगभग कह सकते हैं पॉइंट थ्री परसेंट का ग्रोथ है, ऑलमोस्ट फोर्टीन पॉइंट थ्री परसेंट का डॉलर रेवेन्यू जो है डबल डिजिट में आया है, तो ये एक बहुत स्ट्रेंथ जो है स्टॉक में देखने मिल सकता है। क्रिसिल का भी एक surprisingly good set of numbers देखने मिला है।
अब इनका जो है सेकंड क्वार्टर कैलेंडर ईयर 2022 के आंकड़े हैं और यहाँ पे रेवेन्यू लगभग 25 परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। तो ऑल इन ऑल कह सकते हैं कि बिट्स एंड पीसेस में जो है overall mix set of numbers आपके मिड कैप स्पेस में आ जाए हैं।
बिल्कुल, तो काफ़ी सारे मिड कैप कंपनियों के नतीजे आज आए हैं। मिड कैप आईटी कंपनियां जैसे कि शरद बता रहे थे काफ़ी सरप्राइज कर रहे हैं इस बार नतीजों की बात करें तो अच्छे नंबर्स वहां पर देखने को मिल रहे हैं और भी कुछ नंबर्स आए हैं। तो कुल मिला के बात करें तो मिक्स सेट ऑफ नंबर्स हैं और इस पर बाजार आज रिएक्ट भी करता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा शरद और कौन सी ट्रिगर्स और खबरों वाले शेयर्स हैं?
जी, मैं SRF से ही स्टार्ट करूंगा और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आई है। लगभग 562 करोड़ का अनाउंसमेंट होने वाला है चार मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट्स को लेके। एक दो प्रोजेक्ट्स में एक्सपेंशन भी होगा उनमें से, तो ज़रूर SRF को फोकस में रखेगा। क्विक हील की जो बायबैक की न्यूज़ है उसमें जो है लगभग डेढ़ सौ करोड़ का बायबैक का अनाउंसमेंट आया है और अगर बायबैक लगभग पचास लाख शेयर्स पाँच सौ रुपये प्रति शेयर पे रखा गया और जो प्रीमियम है ऑलमोस्ट फिफ्टी वन परसेंट रखा गया करंट मार्केट प्राइसेस से। वेल्सपन कॉप भी फोकस में रहने वाला है। कमीशनिंग हुई है नई प्लांट गुजरात की, इसमें दो कैपेसिटीज़ होती है, एक होती है डी आई पाइप्स और एक होती है टी एम टी बार्स। इनमें भी आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट कह सकते हैं चालीस से लेकर पैंतीस लाख तक का जो है एक्सटेंशन हुआ है मिलियन टन्स पर एनम का कैपेसिटी। इंडिको रेमेडीज़ भी फोकस में रहने वाली है और यूएसएफडीए ने जो है इंस्पेक्शन की थी उनकी क्लिनिकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की जो हैदराबाद में है और कोई ऑब्जेक्शनेबल कंडीशंस नहीं आए। इसका मतलब इस फाइंडिंग में अगर कुछ बड़े चीज़ नहीं आया तो एक टाइप से कह सकते हैं पॉजिटिव जो है सेंटिमेंट स्टॉक में डेवलप हो सकता है। आईटीआई जो है न्यूज़ में रहेगा। स्टॉक जो है पिछले एक महीने में बहुत शानदार रनअप देखी और चालीस परसेंट के ऊपर का ग्रोथ देखे और कंपनी ने एमओयू साइन किया है आपके सीडीओटी के साथ, जहां पे टेक्नोलॉजी की ट्रांसफ़र होने वाली है फोर जी सोल्यूशंस पे। तो ज़रूर इस स्टॉक को भी जो है आप अपने रडार में रखिएगा। अब पेट केयर थीम भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गई है। दो तीन स्टॉक्स ऑलरेडी जैसे कॉस्मो फिल्म्स जैसे कंपनीज है ऑलरेडी पेट केयर बिजनेस में है और एक दूसरा कंपनी है इमामी, यहाँ पे लगभग तीस परसेंट स्टेक जो है वो कैनिस लूपस सर्विस में लेने वाले हैं और ये जो कैनिस लूपस सर्विस है ये एक टाइप से पेट केयर की कंपनी है, तो ज़रूर एक हाई मार्जिन बिजनेस और एक प्रीमियमाइजेशन की तरफ जो है इंडियन कंपनी जो है जा रहे हैं, स्पेशली पेट केयर बिजनेस में। बाइकॉन के बारे में बात करें तो तीन ऑब्जर्वेशन आए हैं यूएसएफडीए के उनके हैदराबाद के फैसिलिटी को लेके और एलआईसी भी फोकस में रहने वाला है। यहाँ पे जो Gujarat Narmada valley fertiliser JNFC जो हम कहते हैं स्टॉक को, उनकी जो है एलआईसी ने स्टेक घटा दी है फाइव पॉइंट सेवन परसेंट से अब थ्री पॉइंट सेवन परसेंट कर दी है। एनएलसी इंडिया भी फोकस में रहने वाला है और उन्होंने जो है अपनी इन्वेस्टमेंट प्रपोजल के बारे में बात की है, जहां पे उन्होंने माइन और थर्मल पावर स्टेशन में जो है लगभग पंद्रह हज़ार करोड़ निवेश करने वाले हैं और ये इन्वेस्टमेंट जो है तमिलनाडु में होने वाला है। अगर और उसके बाद बात करते हैं एस्ट्रन पेपर बोर्ड मिल की, जहां पे वो रिड्यूस करने वाले हैं प्रोडक्शन क्वांटिटी अपने गुजरात के लोकेशन में। अब ये इसलिए होने वाला है क्योंकि मॉडिफिकेशन होने वाली है टर्बाइन इंस्टॉलेशन, इसका मतलब प्रोडक्शन थोड़ा दिन के लिए रुकेगा इस प्लांट के लिए और इंस्टॉलेशन जो है फिफ्टीन सितंबर तक कंप्लीट होगी, तो इस पीरियड में जो है ये प्लांट बंद रहेगा। और आखिर में संदूर मैंगनीज के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे रिकॉर्ड डेट जो राइट्स इशू की है वो फिक्स कर दी गई है सत्ताईस जुलाई को और लगभग 1.8 करोड़ शेयर्स जो है इशू होने वाले हैं और इसका जो रेशियो है लगभग आप कह सकते हैं दो शेयर्स की आपको राइट्स इशू मिलेगी अगर आप एक शेयर होल्ड करते हैं। तो बिट्स एंड पीसेस में बहुत सारे न्यूज़ आ रहे हैं और स्टॉक स्पेसिफिक जो है ब्रॉडर मार्केट्स में आज मूवमेंट देखने मिल सकती है।
हम्म, काफी सारी खबरें आई कल बाजार बंद होने के बाद और इसका असर आज इन तमाम कंपनियों पर देखने को मिल सकता है। Thank you so much Sharad, ये सारी जानकारी देने के लिए।